हेलो दोस्तों, ऑल वेल। आमतौर पर लहसुन को इंग्रेडिएंट्स के तौर पर देखा जाता है, पर यह सच में एक दवाई है। बस काम कैसे कितना लेना है ये समझ आना चाहिए। आज के इस वीडियो में इसी पर बात करेंगे और जानेंगे कौन सी बीमारियों में ये कारगर है। पहली चीज तो ये गर्मियों में इसका सबसे कम से कम इस्तेमाल करें और सर्दियों में जितना चाहें उतना। कच्चा लहसुन भी भारतीय रसोई में पाया जाने वाला महत्वपूर्ण सब्जी है, जिसे हम एक ऐसी जड़ी बूटी से कम नहीं आंक सकते, बशर्ते पहले हम कच्चे लहसुन के गुणों के बारे में अच्छी तरह से जान लें। सुबह के समय खाली पेट पानी के साथ कच्चा लहसुन लेने से स्वास्थ्य में सुधार आता है। पहले ये जानते हैं इसके इस्तेमाल का तरीका। रोज सुबह कच्चा लहसुन एक गिलास पानी के साथ खाने से आपका पाचन हमेशा ठीक रहता है और पाचन संबंधी विकार भी दूर रहते हैं। रोज एक कच्चा लहसुन पानी के साथ खाने से शरीर का वजन घटता है। कच्चा लहसुन आपके वजन को घटाने में भी लाभकारी है। रोजाना सुबह पानी के साथ कच्चा लहसुन खाने से आपके शरीर से विषैले पदार्थ बाहर निकल आते हैं। सुबह कच्चा लहसुन पानी के साथ लेने पर आपके शरीर को डिटॉक्स करने का बेहतरीन तरीका है। अगर आप रोजाना एक गिलास पानी के साथ कच्चा लहसुन खाते हैं तो आप कई प्रकार के कैंसर, डिप्रेशन और डायबिटीज से भी बच सकते हैं। रोजाना कच्चा लहसुन खाने से रक्त में उपस्थित ग्लूकोज लेवल कम करने में मदद मिलती है, जिसकी वजह से आपका शुगर लेवल नियंत्रित रहता है। पहले भी ऐसा माना जाता रहा है कि अगर कच्चे लहसुन के साथ पानी लेते हैं तो आप टीबी की बीमारी से भी बच सकते हैं। अगर आप रोजाना पानी के साथ लहसुन का सेवन करते हैं तो आपको सर्दी, जुकाम और अस्थमा आदि छू भी नहीं सकते। लहसुन का सेवन आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और आपके हृदय को कार्डियोवास्कुलर बीमारियों से बचाता है। लहसुन के सेवन से यूटीआई यानी यूरिन इन्फेक्शन और किडनी इन्फेक्शन जैसी समस्याओं से बचा जा सकता है, क्योंकि इन दोनों संक्रमणों से लड़ने में लहसुन कारगर है। यूटीआई से परेशान महिलाओं को भी रोज सुबह एक गिलास पानी के साथ लहसुन खाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, लहसुन कुछ मामलों में नुकसान भी पहुंचा सकता है, तो जरा इस बात पर भी डिटेल से जान लेते हैं। रोजाना सुबह हमेशा ताज़ा लहसुन खाना तो स्वास्थ्य के लिए लाभदायक तो होता ही है, लेकिन कुछ लोगों के लिए हानिकारक भी होता है। ऐसे लोगों को लहसुन खाने से बचना चाहिए। इसके अलावा ज्यादा लहसुन खाने से भी परहेज करना चाहिए, क्योंकि लहसुन का अधिक सेवन आपके शरीर पर नकारात्मक प्रभाव छोड़ता है। साथ ही ये भी बता दें, जिन लोगों को लहसुन से एलर्जी है वो कच्चा लहसुन बिल्कुल ना खाएं। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं और अल्सर के मरीजों को भी रोज लहसुन खाने से बचना चाहिए। मोटा मोटी बात करें तो बहुत सी बीमारियों में ये कारगर है, बस सही तरीका आजमाया जाना चाहिए। अगर आप अपने रोज के भोजन में लहसुन को शामिल करते हैं तो आप ठंड से खुद को ज्यादा अच्छे तरीके से बचाव कर सकते हैं। दिल की बीमारियां जैसे हार्ट अटैक और स्ट्रोक दुनिया में सबसे ज्यादा लोगों की जान लेती हैं। हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन इन बीमारियों के होने की मुख्य वजहों में से एक है। मानवों पर किए गए अध्ययन से बात सामने आई है कि लहसुन के पोषक तत्व हमारे शरीर में ब्लड प्रेशर घटाने में मदद करते हैं। लहसुन हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए रामबाण औषधि की तरह काम करता है। लहसुन खाने से आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल लेवल को सुधारता है, जिससे दिल की बीमारियों का खतरा घट जाता है। अल्जाइमर और डिमेंशिया दिमाग से संबंधित बीमारियां हैं। लहसुन में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो इन बीमारियों में फायदा पहुंचाते हैं। तो दोस्तों, सामान्य से दिखने वाले लहसुन के ढेरों फायदे हैं और कुछ भी नहीं, दाल के छौंकन में तीन बार लहसुन की कलियां इस्तेमाल करें, काफी फायदा होगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।